तो यूपी चुनावों पर Zee News के ओपिनियन पोल को लेकर हमारे संवाददाता विशाल पांडे ने राज्य के Deputy CM Keshav Prasad Maurya से खास बातचीत की। बातचीत में Deputy CM ने दावा किया कि बीजेपी 2017 का करिश्मा दोहराएगी। सुनिए जरा।
Zee News के ओपिनियन पोल में बीजेपी को उत्तर प्रदेश में 248 से दो सौ सड़सठ सीटें मिल रही हैं, जबकि समाजवादी पार्टी गठबंधन को 125 से 148 सीटें। बीजेपी की क्या प्रतिक्रिया है, हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं यूपी के deputy CM Keshav Prasad Maurya. Keshav Maurya ji, Zee News के ओपिनियन पोल पर बीजेपी को बहुमत मिलता हुआ दिख रहा है, 248 से दो सौ सड़सठ सीटें, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं Zee News के सर्वे के माध्यम से श्री अखिलेश यादव जी के जो मुंगेरी लाल के सपने हैं उसे चकनाचूर करने का काम किया गया है, इसके लिए धन्यवाद करता हूँ। दूसरा यह भी कहना चाहूँगा कि जो आपका सर्वे है उस पर सवाल नहीं उठाऊँगा, क्योंकि जो सर्वे के परिणाम आप दिखा रहे हैं 248 से दो सौ सड़सठ, यह सर्वे वर्तमान का है, लेकिन जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ेगा हम 2022 में भी 2017 दोहराएंगे। जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है। हमारे डबल इंजन की जो सरकार है उस डबल इंजन की सरकार के परिणाम से बहुत प्रसन्न है।
जी, हम्म।
हमारी सरकार ने गरीबों के लिए सबसे ज़्यादा काम किया है, किसानों की आमदनी बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा काम किया है, भ्रष्टाचार मुक्त भर्तियां करने का काम किया है, और विकास के क्षेत्र में तो 15 साल बराबर 5 साल हो गया। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जो भी आपका सर्वे आया है उसका स्वागत भी करता हूं, लेकिन जो नंबर आपने अभी दिखाए हैं, अधिकतम वाला जो दिखाए हैं, उससे भी बहुत आगे हम लोग जाएंगे।
केशव जी, अगर वोट शेयर की बात करें, बीजेपी को 41% वोट शेयर मिलता हुआ दिख रहा है, एसपी गठबंधन को 34%, बीएसपी को 10% के आसपास, क्या कहना चाहेंगे वोट शेयर को लेकर?
देखिए, मैं केवल इतना कहना चाहूँगा, मैंने पहले ही ये बहुत बार अपने संबोधन में कहा है, जहाँ भी जनता के बीच में जाता हूँ, आप सबके बीच में जाता हूँ, कि 100% में से 60% वोट हमारा है, 40% वोटों में बंटवारा है और बंटवारे में भी हमारा है।
हम्म।
धीरे धीरे आप देखते जाइएगा, आपका सर्वे अभी नहीं बता रहा है, लेकिन आने वाले समय में आपके सर्वे भी यह बताएंगे कि जो मैं कह रहा था उसके हिसाब से भारतीय जनता पार्टी का वोट शेयर जो है लगभग 60% जाए।
हम्म। पश्चिम यूपी में थोड़ा नुकसान नजर आया पूरे छह क्षेत्रों को अगर देखा जाए तो।
देखिए, मैं यह मानता हूं कि पश्चिम यूपी में नुकसान नहीं, हमें फायदा ही फायदा है। जिस प्रकार से दंगाइयों को, जिस प्रकार से अपराधियों को, जिस प्रकार से माफियाओं को, जिस प्रकार से बोटी बोटी करने वाले बयान देने वालों को समाजवादी पार्टी को अपने साथ लेने के लिए विवश होना पड़ रहा है, जिस प्रकार से मुजफ्फरनगर दंगे के जो दंगाई हैं, जो कैराना से पलायन के लिए हमारे हिंदुओं को विशेष तौर से मजबूर करने का काम किए हैं, उन सबको समाजवादी पार्टी या समाजवादी पार्टी गठबंधन टिकट देकर के यह संदेश देना चाहता है कि हम गुंडा राज के भरोसे थे, गुंडा राज के भरोसे हैं और गुंडों के बल पर सत्ता में आएंगे। लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता ने तय कर लिया है कि न गुंडा राज, न भ्रष्टाचार, न दंगा राज, न गुंडा राज, फिर से एक बार भाजपा सरकार।
केशव जी, एक अंतिम सवाल, सिराथू सीट का भी सर्वे आया है जिसमें आप जीत दर्ज करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि विधानसभा टिकट का जब आपका ऐलान हुआ है उसके बाद आपका पहला इंटरव्यू, क्या कहना चाहेंगे आप सिराथू सीट से जो आपको उम्मीदवार बनाया गया है बीजेपी की तरफ से?
देखिए, मैं तो अपने राष्ट्रीय नेतृत्व के हर फैसले को शीश झुका करके स्वीकार करने वाला कार्यकर्ता हूँ। मेरी जन्मभूमि को मेरी कर्मभूमि बनाया मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने, मेरे माननीय प्रधानमंत्री जी ने, मेरे माननीय रक्षा मंत्री जी ने, माननीय गृह मंत्री जी ने, माननीय हमारे सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री जी ने और संपूर्ण जो संसदीय बोर्ड के हमारे माननीय नेतागण हैं, मैं सबका हृदय से धन्यवाद करता हूं कि मुझे जन्मभूमि, मेरी जन्मभूमि जहां से मैं पहली बार विधायक बना था, उसे कर्मभूमि के रूप में मुझे घोषित किया है।
धन्यवाद। तो ये थे यूपी के deputy CM Keshav Prasad Maurya.
धन्यवाद।
Zee News से बातचीत में ये दावा किया है कि बीजेपी बड़ी जीत दर्ज करेगी और ये आंकड़ा आगे भी बढ़ता जाएगा जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएंगे। कैमरामैन धीरेन्द्र के साथ विशाल पांडे, जी मीडिया, लखनऊ।
और अब बात करते हैं Zee News डिजाइन बॉक्स के ओपिनियन पोल की, जिसमें कि अनुमान जताया गया है कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में बीजेपी को 245 से दो सौ सड़सठ सीट्स मिल सकती हैं। समाजवादी पार्टी को 125 148 सीट्स मिल सकती हैं। समाजवादी पार्टी गठबंधन की हम बात कर रहे हैं, बीएसपी को 5 से 9 और कांग्रेस को 3 से 7 सीट्स मिल सकती हैं। अन्य के हिस्से में, अन्य के खाते में 2 से 6 सीट्स आ सकती हैं। उत्तर प्रदेश में Zee News डिजाइन बॉक्स का ओपिनियन पोल और उसके आंकड़े जो बता रहे हैं ओपिनियन पोल के, वो आपके सामने। BJP alliance, SP alliance, BSP, Congress और अन्य, अन्य के खाते में इस ओपिनियन पोल के हिसाब से कितनी सीट्स जाती नजर आ रही।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.